सबसे पहले तो जिनको बहुत जल्दी है, जिनके पास समय का अभाव है, अच्छी बात सुनने में मन नहीं नगता, बोर हो जाते हो, या संतों की माणी कान में चुकती है, तो कृपिया इस वीडियो को आप ठोड सकते हैं, बीचे बहुत सारे ऐसे वीडियो आरहे होंगे, ज आपकी लाइक्स के लिए कुछ भी बाते करते हैं, क्योंकि ये एक वीडियो ऐसा होने वाला है, जहां मैं अपनी साधना के सच्चाई आपको बताने वाली है, तो उसे जानना है, तो दुबरा समय भी लगेगा, और आपका धहरी भी लगेगा, मैं आपकी राशी अनुसार एक योगी क्रियाएं बतानी वाली है, अपने हाथ को कुछ सर्टिन तरीके से मोने से, बनाने से, मुद्राओन रखने से, आप अपने भागी को कैसे प्रभावित कर सकते हैं, बो बतानी वाली है, लेकिन हा, सारे के सारे वीडियो का इंट्रो सेम होने वाला है, तो तो skip करके हम segments बना रहे हैं, आप सीधा अपनी राशी के segment पे जा सकते हैं, क्योंकि मेरे पास इतना समय नहीं है, कि एक एक राशी के लिए एक एक वीडियो में record कर सकोूँ, अब ऐसा करने लगी, तो देखो, या तो मेरी साधना छूट जाएगी, या तो जो मैं आप लोगों की कुडली भविश्य देखती रहती हूँ, वो छूट जाएगा, या लोगों से मिलना जुलना छूट जाएगा, और इन समी को मैं ना तो सिवा छोड़ सकती हूँ, ना आप लोगों की राशी भविश्य बताना चोड़ सकती हो और ना ही अपनी साधना चोड़ सकती हो तो कुछ ना कुछ तो आपको मैनेज करना ही पड़े हैं ग्रेहों की बात गुरुमा के साथ जै शरी देव जै श्री कृष्णा मैं हूँ आपकी गुरुमारुपमनी फिर से आई हूँ आज आपको कुछ विशेश बाते बताने आज अपनी साधना काल में जो अनुभव किये वो आपके साथ साजा करो देए हमारी साधना काल में हमारी गुरुदे परम उज्जे गुरु रजनी श्रीशी जी ने कुछ सूत्र हमें भी है वो हमने प्रयोग की और दीखा उसमें कितनी पावर है इस उपाई को करने में इतनी पावर आ जाएगी कि जब आप इस उपाई को करेंगे तो सारे ब्रह्मान की शक्तियां आपका सार्थ मेने करीब होगे आप अपने भाग्य को भी प्रभावित कर पाएंगे अपने कर्मों को भी अच्छा कर पाएंगे अपने स्वेम में भी बहुत सारा परिवर्तन देखेंगे, मात्र 21 दिन मुझको देखेंगे, यह जो रहस्य है, यह जो सीक्रेट है, यह मंत्र शास्त्र और उपास्थना शास्त्र में मिलता है और करोणों करोणों में से कोई एक ऐसा विर्ला ही ऐस्ट्रोजर होगा, साधू होगा, या कोई ऐसा जोतिश अचारे होगा, जिसको इस ग्यान के बारे मुद्पा लेगे अगर आप रोजाना सुभें यह प्रयोग जो आपको बता रहे हैं, इसको करते हैं, तो आप देखेंगे कि आपके हाथों में जो उर्जा है, वो उर्जा आपके पूरी बोडी को संतुलित कर रहे हैं और संतुलित करते हुए वो आपके आज पास का जो औरा है उसको भी प्रभाव डाल रहे हैं, और यह प्रभाव होगा, तो आपके लाइफ में भी बहुत बड़ा इंपक्ट हो, जो परमात्मा असीमित हैं, उसके पास असन की शक्तियां हैं, और वो सारी शक्तियां ही हमार अनरे वूटलीयां ही जू पांचो ऑंगलियां इन पांचों अंगलियों में हमारे जो तत्व पांचों तत्व पर द्हे subscribe जैसे यह जो अंगुठा है इसके अंदर हमारा अगनी तत्व यंदेक्स फिंगर में इसली में होता है कर शे शेट कर मुदिनी फिंगर भीयु इसली जो पोर को Rexo लिग है इस अवारि इनलय कुछिणा प्रट्वा एड़का देल पा्निस का हाद्मियों की है अब इनको कैसे प्रभावित करना है, कैसे यूज करना है, वो आज़ हम इस वीडियो से एक एक करने सीखें, आपको गुस्सा बहुत आता है, तो अपना ही जो फायर एलिमेंट है, इसको थोड़ा दबाना शुरू करें, आपका फायर एलिमेंट बैलेंस होगा, तो अल्टिम करेंगे, जो लोग रोते पहुत है, अपने वाटर एलिमेंट को थोड़ा दबाना शुरू करो, दिरे दिरे देखो कि आपके रोने का जो प्रॉब्लम हो कम हो, मेरे नाम विकाश्या है, मेरे फादर ललन शाह है, हम लोग करोल बाक से रहने वाले है, आजम गुरू मा के प कि जिनकी जो समस्या है, गुरू मा के चलनो में आए, एक बार गुरू मा का असिर बाद लें और एक बो कोशी करें, क्या पता हमारा रास्ता कुल रहा है, सब का रस्ता बगवान, सन्नी बगवान बढ़िया बना दे, सब लोग सहीर कोश्टे के एक गुरू मा के चलनो में अपना सबागम का दे, तो नहीं मानते हैं एक बार आके देखने ना, अगर ना इस समाधान हो तो बताना, समाधान 100% होगा जहां तक कि मेरा विश्वास है, बिलकुल शही बताया, मेरी उमर अभी 25 साल है, मैं भी यंग हूँ, पर में फस्ता हम आया हूँ, मैं देखा जो पमेरे आपकी जो कर आखे लंगया, इस फेंदर मंगल है, यह जो आपकी रजणी ओंगली इंडेक्स, फिंगर यहां पर आपकी प्रेस्पती रहतरा एक, यह जो अपकी अगली है इसमें शनी होते इसंगे होटे है, और सबसे चोटी उंगली में बुथे, इसके नीचे होत लें हाथों द्वारा कर सकते हैं कोई भी जोतिशाचारे आपको को अंगूटी पहना तो उसके उपर ही होता है क्योंकि ये परवत सबसे पहले प्रभावित हो चलिए आपकी राशी अनुसार आपको बचाते हैं कि आपने कौन सा उपाय करना है ताकि भ्रमाण की सारी शक्ति 21 दिन में मात्र 21 दिन में आप देखेंगे आपके जीवन में चमतकार घटत हो रहे हैं आपके इच्छाओं के पूर्ती होनी शुरू हो गई वरश्चिक राशी वालो आपका चंद्रमा नीच होने के कारण आपका मन बहुत परिशान रहता है और साथ में अगर मंगल भी आ बहुत सारी शत्रू आपके बन जाते हैं जो आपको हमेशा गलत समझते हैं उनी के साथ आप उलजे रहते हैं और सारी उर्जा आपकी पॉजिटिव होनी की जगा नेगिटिव होने लगती है इन सभी को कैसे ठीक करें चलिए बताते हैं आज तक जिस भगवान को आप ये स पांच मिनट पांच मुद्राओं को बनाना है अपने हाथों को जो मैं आपको मुद्राइं बता रहे हूँ उसमें आपने मोर्न सुखे के समय इस उपाई को करेंगे सबसे अच्छा है ब्रह्मुरत में करें तो बैस्ट हैं नहीं हो सके तो आप कम से कम नौ बजे से पहले एक पैसे उस उपाय को कर लीजें जो लोग मॉर्निंग में जल्दी नहीं उच सकते हैं मीद्य ती समस्याазыв और बेक्ता Clevatra, कशकेफर्स करें content का मेरू दंड बिल्कुल सीधा इरेक्ट होना चाहिए, यानि कि आपने जुक करके सुपाई को नहीं करना है, आपने पीट को इजनम सीधा रखना है, खीच के रखना है, ताकि आप जो एनर्जी फ्लो में बतारी हूँ, आपके भीतर से हो सके, सबसे बहले मुद्रा जो आप सारा ज्यान हो दे होगा, आप बहुत सारा कॉंसेंट्रेशन पावर अनुभव करेंगे, आप देखेंगे, आपके मेमोरी शार्प होने लगी है, चीजों पर पहले से जादा फोकस कर पा रहे हैं, जैसे भटके भटके पहले रहते थे अब ऐसा आपके साथ नहीं हो रहा है बड़ा सिंपल सा है आपने अपना अंगुठा और अपनी फर्स्ट विंगर जो है इन दोनों को आपने इस प्रकार से मिलाना है, दोनों हाथों की और मिला करके ऐसे उपर की तरफ करते हूँ अपने गुटने पर रख लेना है, आप गहरी लंबी सांस लेंगे, गहरी के करके इस की बड़ाएं इस प्रकार से आप इसको फास करते चाहिए, अब जो दूसरी मुदरा आपको बनानी है वह है अज मुदरा, यह जो मुदरा मैं आपको बता रही हूँ आदी मुदरा इसी इसली कहते है क्यूंकि माता के गर्भ में हम सब जो बच्चे होते हैं, ज से दूर हो जाता है, उसको जो frustration हो रहा है, stress हो रहा है, anxiety हो रही है, वो सब नहीं होता है, जो depression हो रहा है, वो नहीं होता है, देखो, बहुत सारी समस्या है, जिसका निवारण हमारे पास ही है, हमारी बुद्धी हर चीज का निवारण खोच सकती है, अगवान ने ऐसा कोई ता एकदम शान्थ होने लगेगा और बच्चे जैसे खुश रहते हैं प्रसंद रहते हैं आप ये विल्कुल ऐसे ही रहने लगें इस मुद्रा को बनाने के लिए आपने अपने दोनों हाथ को अंगुठा जो है ऐसे इस प्रकास से सबसे चोटी उंगली के निचे रखना है बाक पांच मिनट इस मुद्रा को बनाएं ब्रीधिंग को एकदम शान्थ होने दें दो मिनट अपने आपको बस ऐसे ही सी मुद्रा में रहने दें आसपास के वातावरण को देखे भगवान की चड़नों में अपने आपको छोड़ दें और फिर अगली मुद्रा की तयारी करें ब्रश्चिक राशी वालो अब मैं आपको बतानी जा रही हूँ प्राण मुद्रा इस मुद्रा को करें आपने दोनों हाथों को आपने सीधा रखना है जो आपकी बाद की दो उंगलिया है यानि की अनामिका और कनिष्ठा इनको अपने अंगुठे से इस प्रकार से जोड पांच मिनिट इस मुद्रा को आपने बनाना है इस मुद्रा को करनी से आप निखोगे आपके मन के भीतर बहुत सारी खुशी आप अनुभव कर रहे हैं खुम सारी स्पूरता आ रही है बहुत हैपीनेस खुश आपको लग रहा है एंजाइटी लवल कम होता है स्ट्रेस आ पहारी पन है वो भी इस मुद्रा को उसके बाद अब आपने जो मुद्रा बनानी है वो है मीरू दंड मुद्रा आपने अपने दोनों अंगुठों को इस प्रकार से सीधा करना है अपने चारों उंगलियों को इस प्रकार से अंदर की तरफ मोड़ना है और गुटने पर उ लेंगे, गहरी लंबी सांस छोड़ेंगे, पांच मिनट तक ब्रीद इन ब्रीद आउट करेंगे, यह भुंतरा जो है ना बड़ी विशेश है, बड़ी चमतकारी है, हमारी जितनी वे शक्तियां है, जो ही उर्जाएं है, हमारी खुद की कॉंशेसनेस है, वो हमारी जो मुख है, वो मेरू दंड के अंदर जो शक्ति समाहित है, उसी से है, तो हम अपनी कॉंशेसनेस को और अच्छे से इवॉल्व कर सकते हैं, यानि कि आप जब इस मुद्रा को करेंगे, तो आपको ऐसा लगेगा जिसे बहुत ऊपर की तरफ आपकी उर्जा उठ रही है, आपको बह पहर आपके भीतर हो जाए, आपके शरीर में रोमान चाने लगे, भागवान से एकदम आपकी आतमाइता बढ़ जाए, भागवान क्या और निकट कनेक्शन आप उनसे फील करने लगे, उनिवर्स से, नीचर से कनेक्शन फील करने लगे, आपको बहुत सारे चेंजे से कुबेर मुद्रा जी हाँ इस संसार में कुबेर के बिना यानि लक्षमी के बिना धन के बिना तो कुछ भी नहीं है आपको अपने इच्छाएं पूरी करनी है अपने जीवन में अपनी मनोकामनाई पूरी करनी है तो कुबेर जीतर आपको चाहिए अपनी इच्छाओं की उपर कीटरफ इसमुद्रा को रखेंगे और गहरी लम्बी सास परेंगे पाच मिनट इसमुद्रा को करें इसको कने से धनी की प्राप्ति होते हैं आपका मन जो है आपके उर्जा जो है वो द्हने को संचालित करने की तरफ लगते हैं आप पांच मिनट इस मुद्रा को करने के बाद अपने आपको बिल्कुँ शान्त छोड़ तीजे और आपने करना है विजुलाइजेशन टेखनीक यानि कि आप जो भी अपने जीवन में चाहते हैं अगर धन की कमी है तो अपने सामने बहुत सारे धन को आप विजुलाइस कर तो विजुलाइस करें आपका व्यपार बहुत अच्छा चलने लगा है आपके पास कस्टमर आरे कोई दुकान है चलती नहीं लोग नहीं आते ग्राहक नहीं आते मन में ऐसे विजन कीजिए आप ऐसा अपनी आखों के सामने दुश्य आंखे बंद करके लिए कि बहुत सार लोग आपती दुकान पर आ रहे हैं आपसे समान खरीदना चाहते हैं अगर प्रेम की कमी है जीवन में तो जिससे भी प्रेम करते हो वो आपसे प्रेम कर रहा है ऐसा विजुलाइस करो लोगों के बीच में समान नहीं मिलता तो ऐसा अनुभफ करें जैसे बहुत से लोग का सम्मान कर रहे हैं, आप इस visualization टेक्नीक को इन मुद्राओं को करने के बाद करें, जो ही मनोकामना है, जो ही इच्छा है, उसको अपनी आखों के सामने लाने का प्रयास करें, वो सकता है, पहले दिन ना हो पाए, धीर धीर 21 दिन में आप उसे पूरी तरीके से visualize कर पाएंगे, लेकिन एक बात का धियान लखना कि आपने एक ही मनोकामना मांगने हैं किस दिन, ऐसा नहीं है, आज धन मांगरे हो, कल बीवी मांगरे हो, परसो बच्चे मांगरे हो, ऐसे कैसे चलेगा, लेखो मेरे बच्चे इतने प्यारे, इतने मासूम हैं कि इन्हें पता ही नहीं है कि मांगना कैसे है? बहुत लोग मुझसे कहते है, गुरु मा हमें समझी नहीं आता, भगवान से मांगे क्या? और वैसे हमारे को हर चीज की कमी है. तो एक कहानी सुनाती हो तुमीं, इस कहानी को सुनो, तुम्हें समझ में आ जाएगा कि भगवान से मांगा कैसे जाता है? कैसे अपनी सारी इच्छाया पूरी करा सकते हैं? एक गाउं में एक बुढ़ी माई नहती थी, वो नेत्रहिन थी, उसके आखे नहीं थी, लेकिन गरेश ची की वो बहुत बड़ी भक्त थी, उसकी भक्ती से प्रसन होके एक दिन गनेश ची उसके सामने प्रकट हो गए, बोले, ह बुढ़ी माई, बता, तुझे क्या वर्दान चाहिए? बुढ़ी माई बोली, प्रभू, आप कल आना, मैं जरा सोच विचार के, अपने बहु बेटे से परामश करके, फिर मैं आपको बता दी होगी मुझे क्या चाहिए? गनेश ची मुस्कुराए, लेकिन फिर भी उसकी बता को मान गए. अब बुढ़ी माई सबसे पहले अपने बहु और बेटे के पास गए, जाकर के उद से पूछा, तो बेटे ने कहा, माई, देख हम गरीब भी है, हमारे पास पैसे तो है नहीं, तो ऐसा कर गनेश ची भागवान से तू धन मांग ले, हम अमीर हो जाएंगे बहु कहने लगी, अरे माजी, पैसे का क्या है, आते जाता रहता है, हमारे है कोई संतान नहीं है, आपकी कोई पोता नहीं है, आप गनेश जी से पोता मांगे। बुड़ी माई, रात पर सोचती रही, क्या करूं, क्या करूं, अगले दिन सुबह फिर गनेश जी उसके सामने प्रकटे, तुने सोच दिया कि तुझे क्या चाहिए, बोले हाँ प्रभू, मेरी बस एक ही इच्छा है, आपसे बस इसको पूरा कर दो, एक ही वर्दान मुझ आपसे चाहिए, बुड़ी माई इक ने कहा, प्रभू, मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी आखों से अपने पोते को सोने के किलास में दूद पीते हुए देखो, गनेश जी मुस्कुराए बोले, आरे, तु तो बहुत चतुर निकली, तुने तो एकी वर्दान में सब कुछ मा मांग लिया, यानि कि वो माई देख नहीं सकती, उसने अपने ले आखे मांग लिया, उसने अपने बेटे के लिए अच्छा वैपार मांग लिया, तभी तो उसका पोता जो है, वो सोने के गिलास में दूद पी सकता था, तो उसने पोता भी मांग लिया, तो उसने सारी ची पूसका सारा राज्य तुम्हारा हो सकता है रभू को पाते ही सब कुछ उनका तुम्हारा हो सकता है कि इस दिन के लिए आपने यह उपाई करना है और 21 दिन बाद आप स्वेम हमारे यहां फोन करके यहां फिर मैसेज करके बोलेंगे भी गुरुमा हमारे साथ चावर का आफ आशिरवार देते हैं इश्वर आपकी सभी मनों कामना ने पूरी करें जैए श्रीक श्रीक श्रीड़ा